नमस्कार, आप सभी का AGAINSTcorruption के इस चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। आज हम लोग जानेंगे suchna ka adhikar adhiniyam 2005 के तहत लोक सूचना पदाधिकारी PIO द्वारा झूठी या भ्रामक सूचना दी जाती है तो उनके खिलाफ FIR किन किन धाराओं में और किस प्रकार दर्ज करवा सकते हैं, इसकी जानकारी प्राप्त करेंगे। चलिए, जो इस चैनल से पहली बार जुड़े हुए हैं वो अवश्य सब्सक्राइब कर लें तथा बेल आइकन दबाकर ऑल पर क्लिक कर दें तथा उपयोगी लगे तो एक दूसरे को शेयर अवश्य करेंगे तथा एक लाइक कवर अवश्य कर देंगे तथा अपनी क्रिया प्रतिक्रिया कमेंट कर अवश्य बताएंगे। तो चलिए हम लोग जानेंगे कि rti act 2005 के तहत किस प्रकार दोषी लोक सूचना पदाधिकारी पर झूठी या भ्रामक सूचना देने पर FIR दर्ज करवाई जा सकती है। सत्य की विजय हमेशा होती है, इसलिए हम सभी को एकजुट होकर भ्रष्टाचार के खिलाफ सत्य के विजय के लिए अवश्य प्रयास करते रहना चाहिए। तो चलिए, सत्यमेव जयते। rti act 2005, suchna ka adhikar adhiniyam 2005 के तहत लोक सूचना अधिकारी द्वारा झूठी या भ्रामक जानकारी दी जाती है जिसका प्रमाण आवेदक के पास मौजूद है। इस स्थिति में भारतीय दंड संहिता की धारा एक सौ छियासठ ए, एक सौ सड़सठ, चार सौ बीस, चार सौ अड़सठ और चार सौ इकहत्तर के तहत FIR दर्ज किया जा सकता है। यदि संबंधित थाने में FIR दर्ज नहीं किया जाता है तो अपने अपने राज्य के व्हाट्सएप नंबर पर आवेदन लिखकर साक्ष्य के साथ भेज सकते हैं। मैं bihar राज्य से संबंधित bihar पुलिस के व्हाट्सएप नंबर बता रहा हूं, आप लोग इसे अवश्य नोट कर रखें। bihar पुलिस का WhatsApp number eight five triple four two eight four zero seven है। मैं पुनः इसे दोहरा रहा हूँ, eight five triple four two eight four zero seven है। इस नंबर पर भी आवेदन भेजकर FIR दर्ज कराई जा सकती है। bihar के जितने भी rti आवेदक या rti कार्यकर्ता हैं, इस संबंधित bihar पुलिस के व्हाट्सएप नंबर का उपयोग किसी भी तरह के FIR दर्ज करवाने के लिए किया जाता है। इसे नोट कर अवश्य रख लें। व्हाट्सएप नंबर पर आवेदन भेजने के बाद आप संबंधित थाने में रजिस्टर्ड डाक द्वारा भी साक्ष्य सहित आवेदन प्रेषित कर सकते हैं।
जय हिंद। इस प्रकार यदि हम लोग व्हाट्सएप नंबर पर भेजकर साक्ष्य के साथ यदि आवेदन देंगे तो आवेदन भेजने का साक्ष्य हम लोगों के पास व्हाट्सएप नंबर पर रहेगा तथा जितने भी साक्ष्य सहित आवेदन देंगे उसे यदि रजिस्टर्ड डाक द्वारा भी संबंधित थाने को प्रेषित कर दिया जाएगा तो हम लोगों को डाक रसीद का भी साक्ष्य मौजूद रहेगा। इस प्रकार थाने पर भी दबाव पड़ेगा कि इस केस में एफआईआर अवश्य दर्ज किया जा सकता है। यदि इसके बावजूद भी एफआईआर दर्ज नहीं किया जाता है तो आप संबंधित कोर्ट में भी किसी अधिवक्ता के माध्यम से या खुद भी साक्ष्य सहित आप परिवाद दायर कर सकते हैं। यदि हम लोग एकजुट होकर इस प्रकार भ्रष्टाचार के खिलाफ इसका उपयोग करेंगे तो आशा है एक न एक दिन भारत में भ्रष्टाचार बहुत कम होगा, जबकि अभी भारत में भ्रष्टाचार चरम सीमा पर है। इसलिए हम सभी rti कार्यकर्ता को इसका उपयोग अवश्य करें तथा यदि जान माल की क्षति की संभावना हो तो लोक सूचना पदाधिकारी के खिलाफ भी कोर्ट में एक सूचनात्मक आवेदन धारा 39 के तहत दे सकते हैं। कैसे देंगे इसकी जानकारी मैंने पहले ही वीडियो में दे चुका हूँ। जय हिंद।